हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, मैं जयंत कुमार और आप देख रहे हैं technical chamling यूट्यूब चैनल। दोस्तों, इस वीडियो में हम देखेंगे किस प्रकार से 16 प्लस सोलह स्लॉट आठ प्लस आठ कॉयल का स्टेटर को रिवाइंड किया जाता है, जिसे कि 36 इंच का स्टेटर भी कहते हैं हम लोग। 36 इंच के फैन में ये स्टेटर लगता है दोस्तों, देख सकते हैं। तो इसकी मोटाई की बात करें तो दोस्तों ये तकरीबन 14 एम एम के आसपास है ये स्टेटर। तो सबसे पहले हम यहाँ पे इसका जो स्लॉट पेपर होता है दोस्तों वो यहाँ पे हम लगा लेते हैं। और जहाँ तक हो सके दोस्तों इसमें जो है जितने भी हाई स्पीड के पंखे हैं दोस्तों या स्टेटर हैं, उसमें जो है आपको जो स्लॉट पेपर होता है वो थोड़ा सा बड़ा ही लगाना चाहिए, एक एम एम के आसपास बड़ा। जो स्टार्टिंग है आपको वो एक एम एम के बराबर और जो रनिंग पेपर होगा वो तकरीबन दो एम एम आपको बड़ा यूज करना है। तो चलिए सबसे पहले स्टार्टिंग स्लॉट पेपर जो है यहाँ पे हम डाल लेते हैं, लगा लेते हैं। और दोस्तों वीडियो को पूरी लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, क्योंकि इसमें मैं एक ट्रिक बताने वाला हूँ, जिस ट्रिक से आप जो आपका रनिंग कॉयल जो अक्सर हाई स्पीड फैन में या हाई स्पीड स्टेटर में जो है बाहर रह जाता है, तो वो वाला जो है ट्रिक या आप यदि यूज़ कीजिएगा दोस्तों तो उसमें जो है रनिंग कॉयल आपका बाहर नहीं रहेगा, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। तो वीडियो में बने रहें और शुरू से लास्ट तक ज़रूर देखें। और दोस्तों चैनल में नए हैं यदि यदि मेरा वीडियो आप पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके ही जाइएगा और वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह का जो नॉलेजेबल वीडियो मेरे चैनल पे आपको लगातार मिलते रहेंगे। तो यहाँ पे दो स्लॉट जो यहाँ पे बचा हुआ है, चलिए उसे भी हम यहाँ पे कंप्लीट कर लेते हैं। और ये देखिए ये लास्ट वाला भी लग चुका है। तो सबसे पहले जो हम इसका जो वाइंडिंग करेंगे दोस्तों वो स्टार्टिंग कॉइल का करेंगे। और इसमें जो हमने वायर यूज़ कर रहे हैं हम वो आपको 35 नंबर वायर लेना है। ये देख सकते हैं ये रहा इसका डाई जीरो सात नंबर। चूँकि मेरा मशीन अभी यहाँ पे निस्साम कंपनी का है तो निस्साम का ही यहाँ पे डाई देख सकते हैं, कुछ इस तरीके से यहाँ पे लगेगा। ये देखिए जैसे इस प्रकार से ये वाला कॉयल यदि बनाना है हमें तो इस तरीके से इस डाई में जो एल पत्ती लगा हुआ है दोस्तों उसमें जो है आपको दो दांत निकले हुए हैं और दो दांत जो है वो आपको इस दोनों स्लॉट जो कि रनिंग कॉयल का स्लॉट है उसमें जाके घुसेगा, तो वो जो है ऑटोमेटिक आपका एडजस्ट ले लेगा। ये देख सकते हैं हमने जो है डाई को मशीन में सेट कर लिया है और स्टेटर को भी सेट कर लिया है, फिक्स कर दिया है। अब यहाँ पे हम 35 नंबर कॉपर वायर यूज़ कर रहे हैं और टर्न जो डाल रहे हैं दोस्तों इसमें हम 420 टर्न यूज कर रहे हैं 35 नंबर वायर से।
और स्टेटर को कुछ इस तरीके से आपको सेट करना है, जैसे कि यहाँ पे हम आपको वीडियो में दिखा रहे हैं। थोड़ा सा गैप आपको यहाँ पे रखना है स्टेटर और डाई के बीच में, ये देख सकते हैं। तकरीबन यहाँ पे हमने एक एम एम इस साइड और एक एम एम इस साइड थोड़ा सा गैप रखा है स्टेटर के और डाई के बीच में। और जहाँ तक आपको वायर की जो मतलब कि वायर का जो प्रश्न आता है, क्वेश्चन आता है कि वायर यहाँ पे आपको थोड़ा सा लूज करके ही चलाना है मशीन को, उतना ज़्यादा टाइट नहीं करना है, थोड़ा लूज ही रखना है वायर को। तो चलिए दोस्तों, यहाँ पे हम सबसे पहला कॉइल जो है यहाँ पे बना रहे हैं स्टार्टिंग कॉइल का। मशीन को पहले हम यहाँ पे फॉरवर्ड घुमा रहे हैं, उसके बाद से जो दूसरा कॉइल बनेगा वो हम यहाँ पे रिवर्स में घुमाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पे जो स्टार्टिंग कॉइल का पहला कॉइल था यहाँ पे बन के रेडी हो चुका है और मशीन भी अपना ऑटो यहाँ पे रुक चुका है, ऑटो ऑफ हो चुका है। अब यहाँ पे हम दूसरा कॉइल यहाँ पे बना रहे हैं। स्टेटर को कुछ इस तरीके से आपको ऊपर की तरफ घुमाना है। तो यहाँ पे दूसरा कॉइल हम यहाँ पे बना रहे हैं जो कि मशीन अपना आप ही रिवर्स में चल रहा है। तो कहने का मतलब ये हुआ दोस्तों कि जो स्टार्टिंग कॉइल है, हाई स्पीड का जो स्टेटर होता है तो उसमें स्टार्टिंग कॉइल डालने में जो है प्रॉब्लम नहीं होता है। तो जो भी प्रॉब्लम होता है वो आपको रनिंग कॉइल डालने में होता है। तो चलिए दोस्तों, अब जो बचे हुए छः कॉइल यहाँ पे बच चुका है तो छः कॉइल भी अपना स्टार्टिंग कॉइल यहाँ पे बना लेते हैं। उसके बाद से जो रनिंग कॉइल में हमें करना है वो हम यहाँ पे वीडियो में आपको दिखाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने आठ कॉइल जो है स्टार्टिंग कॉइल हमने यहाँ पे बना लिया है। अब मशीन से जो है यहाँ पे हम स्टेटर को निकाल लेते हैं और उसके बाद इसमें लॉक डालते हैं। उसके बाद टेप, डॉक्टर टेप जो होता है वो इस पर स्टार्टिंग कॉइल के ऊपर में हम यहाँ पे चिपकाएंगे। ये देख सकते हैं कुछ इस तरीके का फिनिशिंग यहाँ पे आया है। और दोस्तों यहाँ पे जो लॉक डालने का जो प्रोसेस है तो कुछ इस तरीके से मैं यहाँ पे लॉक डाला करता हूँ। देख सकते हैं जो प्रत्येक कॉइल है दोस्तों उसका मैं लेफ़्ट साइड से सबसे पहले शुरू करता हूँ। इस साइड जितने भी हैं लेफ़्ट साइड वाला कॉइल वाला स्लॉट, उसमें जो हम यहाँ पे सबसे पहले लेफ़्ट साइड से डाल लेते हैं।
उसके बाद से जो है स्टेटर को के दूसरी तरफ से हम डालेंगे लेफ़्ट साइड से ही। लेफ़्ट साइड से यदि आप डालिएगा तो आपको कुछ कम समय में ही आपका लॉक जो है यहाँ पे डाला जाएगा। तो चलिए लॉक भी डाल लेते हैं। यहाँ पे हमने सारे लॉक जो है यहाँ पे डाल दिए हैं दोस्तों, देख सकते हैं। अब हम यहाँ पे सारे स्टार्टिंग कॉइल को जो है कुछ इस तरीके से दोनों अंगूठे से जो है आपको अंदर की तरफ इसे दबा देना है, ताकि जो रनिंग कॉइल इसके ऊपर में आएगा अब वो जो है आराम से स्लॉट के अंदर में चला जाए। अब इसमें हम यहाँ पे कॉटन टेप लेते हैं और स्टार्टिंग कॉइल के ऊपर में चिपका देते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने कॉटन टेप भी चिपका लिया है। अब बारी आती है स्लॉट पेपर डालने का। तो यहाँ पे रनिंग स्लॉट में जो है यहाँ पे रनिंग कॉइल के लिए हम यहाँ स्लॉट पेपर डालेंगे। यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको तकरीबन दो या तीन एम एम जो है कोर के हिसाब से बड़ा लेना है आपको। यदि आपका कोर चौदह एम एम का है तो आपको सत्रह एम एम के आसपास जो है रनिंग कॉइल के लिए पेपर यहाँ पे लेना है। और हम यहाँ पे देख सकते हैं जो रनिंग कॉइल स्लॉट में पेपर भी यहाँ पे डाल दिया स्लॉट पेपर। कुछ इस तरीके से देख सकते हैं कितना बड़ा हमने यहाँ पे लिया है। और बड़ा लेने का दोस्तों यहाँ पे तो इसका कारण जो है हम बाद में बताएंगे। सबसे पहले यहाँ पे देख लेते हैं अब रनिंग कॉइल का डाई। यहाँ पे देख सकते हैं जीरो आठ नंबर का जो है ये रनिंग कॉइल का डाई है, लेकिन ये नॉर्मल डाई नहीं है दोस्तों। देख सकते हैं इसमें डबल डाई जो है लगा हुआ है, देख सकते हैं। इसमें ये पट्टी जो है दोस्तों आप जो देख पा रहे हैं वो हमने यहाँ पे डबल पट्टी यूज किया है। जीरो आठ नंबर का ही डबल पट्टी आपको यहाँ पे हमने यूज किया, देख सकते हैं। तो कुछ इस तरीके से भी आपको जो है यहाँ पे डबल पट्टी यूज करना है। यदि आप इस तरीके से डबल पट्टी यूज करोगे तो आपका हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ कहता हूँ कि जो भी रनिंग कॉइल है आपका वो प्रॉपर स्लॉट के अंदर में जाएगा। ये देख सकते हैं जीरो आठ नंबर का डबल पट्टी हमने यहाँ पे यूज किया है। और देख सकते हैं कुछ इस तरीके से आपको हमने यहाँ पे मशीन में जो है डाई को सेट भी कर लिया है और कुछ तरीके से हल्का सा, बिल्कुल हल्का सा गैप रखना है स्टेटर और डाई के बीच। और साथ ही रनिंग कॉइल डालते समय, बनाते समय आपको जो वायर है वो फुल्ली टाइट रखना है आपको। तो फिलहाल हम यहाँ पे पैंतीस नंबर कॉपर वायर ही यूज कर रहे हैं और टर्ने जो है यहाँ पे चार सौ पचास, साढ़े चार सौ टर्ने हम यहाँ पे डाल रहे हैं रनिंग कॉइल में। तो दोस्तों यहाँ पे हमने मशीन को कर दिया है स्टार्ट और अपना जो है फर्स्ट रनिंग कॉइल यहाँ पे बन रहा है, डल रहा है। तो दोस्तों यहाँ पे जो रनिंग कॉइल हमने रनिंग कॉइल के लिए जो स्लॉट पेपर डाला था वो थोड़ा सा बड़ा डाला था। कारण ये है कि जब आप स्लॉट पेपर बड़ा डालोगे और जो डाई इस तरीके से जो है डाई का जो पट्टी आप डबल यूज़ करोगे दोनों डाई में, तो होगा क्या कि जो कॉइल बनेगा वो थोड़ा सा बड़ा बनेगा। और बड़ा बनने के कारण आपको इससे दो फ़ायदा है। एक फ़ायदा ये होगा कि लॉक जो आप रनिंग कॉइल को लॉक करना है, लॉक करोगे तो वो जो है आपको आसानी से लॉक हो जाएगा। और दूसरा कारण ये है कि उसमें जो है प्रॉपर टर्ने भी आपको आ जाएगा उसमें और रनिंग कॉइल स्लॉट से बाहर भी नहीं रहेगा। कुछ इस तरीके से फ़ायदा होगा यदि आप इस तरीके से डाई को मॉडिफाई करोगे, चाहे आपके पास कोई भी मशीन हो, यदि आप इतना चीज़ कर लेते हो, ये चीज़, ये ट्रिक जो है आप अपनाते हो, ये ट्रिक लगाते हो, तो आपका जो रनिंग कॉइल बाहर रहने का जो प्रॉब्लम है वो नहीं रहेगा।
तो चलिए दोस्तों।
अब जो बचे हुए रनिंग कॉइल हैं वो भी हम यहाँ पे बना के कंप्लीट कर लेते हैं और इसके बाद से इसमें हम लॉक करेंगे और कनेक्शन करेंगे। तो हमने यहाँ पे देख सकते हैं सारे रनिंग कॉइल भी यहाँ पे डाल के कंप्लीट कर लिया, बना के कंप्लीट कर लिया। अब इसमें जो है लॉक डालना है और कनेक्शन करना है इसका। चलिए सबसे पहले हम लॉक डाल लेते हैं। तो दोस्तों हमने यहाँ पे सारे रनिंग कॉइल को लॉक भी कर लिया है और चार कनेक्शन लूप जो यहाँ पे आपको देखने को मिल रहा है उसमें हमने एक नंबर स्लीव डाल भी दिया है और साथ में तीन कलर का वायर हम यहाँ पे यूज कर रहे हैं कनेक्शन के लिए। ब्लैक कलर जो है रनिंग कॉइल के वायर में हम यहाँ कनेक्ट कर लिया है, येलो कलर का वायर स्टार्टिंग कॉइल के वायर में, और जो रेड कलर का है उसे हम यहाँ पे कॉमन वायर बना रहे हैं, जो कि एक स्टार्टिंग और एक रनिंग कॉइल के वायर को इसमें हम यहाँ कनेक्ट कर रहे हैं रेड वायर में। और बाकी बचे जो एक्स्ट्रा वायर है उसे हम यहाँ पे कट कर रहे हैं कैंची की सहायता से। अब इसमें डायरेक्ट हम स्पॉट वेल्डिंग करेंगे और इसमें जो तीन नंबर स्लीव हम यहाँ पे यूज़ करेंगे दोस्तों, वो हाई टेम्परेचर वाला स्लीव होगा, जो कि काफ़ी हद तक हंड्रेड में नाइन्टी परसेंट जो है, जो लूप आपका जल जाता है, शॉर्ट कर जाता है, स्पार्क कर जाता है, उसको नहीं होने देता शॉर्ट। ये देख सकते हैं हम यहाँ पे अभी स्पॉट वेल्डिंग कर रहे हैं। दो वायर को तो हमने कर लिया, अब तीसरा जो कॉमन वायर है उसको यहाँ पे वेल्डिंग कर रहे हैं और वेल्डिंग भी अपना हो चुका है। अब यहाँ पे इसमें हम तीन नंबर स्लीव जो कि ब्लैक कलर का यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं, ये देख सकते हैं। तीन नंबर स्लीव डाल के और टाई से इसे हम अच्छी तरीके से टाइट कर लेंगे, फिक्स कर। तो दोस्तों वीडियो कैसा लगा कमेंट ज़रूर कीजिएगा और अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करके जाइएगा। और साथ में यदि चैनल में नए हैं, पहली बार मेरे वीडियो देख रहे हैं आप, तो चैनल में को सब्सक्राइब करके भी जाइएगा दोस्तों। अब मिलते हैं दोस्तों दूसरी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।